इस लड़के को कचरे के ढेर में एक पैरालाइज्ड रोबोट कुत्ता मिल जाता है, जिसके कंधे में दो मीटर का स्टील का पाइप घुसा हुआ होता है। जैक अपना हेलमेट उतार देता है और धीरे से उसे सहलाने लग जाता है। रोबोट कुत्ता आक्रामक नहीं है ये जानने के बाद जैक स्टील पाइप को तुरंत बाहर निकालने में उसकी मदद करने लग जाता है। जल्द ही उस रोबो डॉग की आँखें बदल जाती है और अचानक जैक के फ़ोन पर एक रहस्यमय मैसेज आ जाता है। ये उस रोबो डॉग के लिए एक रिपेयर प्रोग्राम होता है, जो जैक को काफ़ी आश्चर्य में डाल देता है। जैक को लगता है कि ये कुत्ता कोई साधारण रोबोट नहीं है। बाद में जैक कहीं से एक लकड़ी का फट्टा ढूंढ लाता है और उस रोबो डॉग को एक कंटेनर में ले जाता है। फिर वह अपना सेल फ़ोन निकालता है और रिपेयर प्रोग्राम को एक्सेस कर उसकी मरम्मत शुरू कर देता है। लेकिन उस रोबो डॉग का कंधा बुरी तरह से डैमेज हो चुका होता है और इसे एक नए शेल से बदलने की ज़रूरत होती है। जैक के पास मोटरसाइकिल के शेल को अलग करने और कंधे के आकार के अनुसार इसे चमकाने के अलावा कोई दूसरा विकल्प नहीं होता। जैक के निरंतर प्रयासों के तहत रोबो डॉग आखिरकार कंटेनर से बाहर निकल आता है। बाद में जैक पेट्रोल लेकर आता है और रोबो डॉग के गैस टैंक में डाल देता है। घायल रोबो डॉग तुरंत होश में आ जाता है। जैक फिर उसका मास्क उतार देता है और रोबो डॉग का मुँह टाइटेनियम के दांतों से भरा हुआ दिखता है। अपनी जान बचाने के बदले।